सबसे पहले मैं बड़ा विनम्रता से हाथ जोड़ करके नतमस्तक होकर के बिहार की जनता को धन्यवाद देना चाहूंगा। और आप सब लोग जानते हैं कि चुनाव का फैसला आया है, जनता ने अपना फैसला सुनाया है और चुनाव आयोग ने अपना नतीजा सुनाया है। जनता का फैसला महागठबंधन के पक्ष में है, चुनाव आयोग का नतीजा NDA के पक्ष में है। आप सब लोग ये समझ सकते हैं कि जनता का जो जनादेश है और जो नतीजा Election Commission का है, नतीजे और फैसले का बड़ा अंतर है। फैसला हमारे पक्ष में और नतीजा उनके पक्ष में। ये कोई बिहार में पहली ऐसी कोई घटना नहीं है। दो हज़ार पंद्रह में महागठबंधन जब बना था तो वोट जो है, जनादेश जो है, वो महागठबंधन के पक्ष में था, लेकिन चोर दरवाजे से बीजेपी सरकार में आई, जो कि बीजेपी के जनता का जो आदेश था कि बीजेपी को विपक्ष में रहना, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री लालच में, लोभ में या डर के कारण, या आप कह सकते हैं बीजेपी ने हाईजैक कर लिया, बीजेपी की सरकार रही। कहा जाता है डबल इंजन की सरकार, लेकिन पूरे चुनाव में हम लोगों ने जो सही मुद्दा था, जो जनता का मुद्दा था, चाहे सरकारी नौकरी रोजगार के सवाल पे, गरीबी, भुखमरी, पलायन, मजदूर, किसान, शिक्षा, चिकित्सा, या आप कह सकते हैं नियोजित शिक्षकों की जो समान काम समान वेतन या स्वयं सहायता समूह के मानदेय की बात रही हो, नौकरी की बात रही हो, उसको लेकर के हम लोग बड़े सकारात्मक रूप से हम लोगों ने मुद्दा बनाया। और मुझे खुशी है कि जनता ने हम लोगों का साथ दिया और उस मुद्दे पे चर्चा हुई। और मैं अभी भी कहना चाहता हूं कि देश का, बिहार का ही नहीं बल्कि देश का युवा, मजदूर, किसान, स्वयं सहायता समूह, जीविका दीदी हो, आंगनबाड़ी हो, आशा वर्कर हो, विकास मित्र हो, नियोजित शिक्षक हो, जो हमारे श्रमवीर रहे हो, आज सब लोगों में आक्रोश है।
आक्रोश इस बात का, धन बल छल, धन बल छल। एक तरफ देश के प्रधानमंत्री, बहुत ही शक्तिशाली प्रधानमंत्री, और एक बिहार के मुख्यमंत्री, तमाम पूंजीपति एक तरफ रहे, जोड़ भाग गुना सब कुछ करने के बावजूद भी इस इकतीस साल के नौजवान को रोकने में नाकाम रहे। तब जाकर के जो बीजेपी का जो प्रकोष्ठ है, आप प्रकोष्ठ भली भांति समझ सकते हैं कि बीजेपी का प्रकोष्ठ कौन है। बीजेपी के प्रकोष्ठ ने जोड़ भाग गुना सब कुछ किया, फिर भी राष्ट्रीय जनता दल को सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होने से रोक नहीं पाई। और महागठबंधन के सभी साथियों ने एकजुट होकर के हम लोगों ने मुद्दे की चुनाव पर हम लोग चुनाव लड़ने का काम किया। और आप जानते हैं कि ये मुद्दा कुछ लोगों ने असमर्थता जताई कि नौकरी नहीं दी जा सकती, जो कि डबल इंजन का चेहरा है। जो लोग बड़े बड़े दावे करते थे कि चेहरे का कमाल है कि राष्ट्रीय जनता दल को हमने कहां से कहां पहुंचा दिया, आज देखिए उनका चेहरा तीसरी नंबर पे चले गए। तीसरी नंबर पर Nitish Kumar जी साफ तौर पे ये समझ लें, भाजपा के लोग साफ तौर पे ये समझ लें, ये जो जनादेश है ये बदलाव का जनादेश है। अगर थोड़ी सी भी अंतरात्मा, नैतिकता Nitish Kumar जी में बची होगी तो ये जो कुर्सी पर बैठने का जो शौक है, जोड़ तोड़ भाग गुना करके जो बैठने का शौक है, कहीं ना कहीं से उनको जनता के इस फैसले का सम्मान करते हुए कुर्सी से हट जाना चाहिए। और कुछ लोग भले ही कुर्सी पर बैठे, लेकिन महागठबंधन और हम लोग जनता के दिलों में बैठे हुए हैं। जनता, बिहार की जनता हम लोगों के साथ है। और बड़ा आश्चर्य की बात है, अभी तो हम लोग धन्यवाद यात्रा भी निकालेंगे, क्योंकि हमारा स्पष्ट मानना है कि हम जीते हैं, हम हारे नहीं हैं, हम जीते हैं। पहली बार देश के किसी विपक्ष ने एक एजेंडा सेट किया, और ये जो नतीजा आया है ये हमारे पक्ष में फैसला है और नतीजा जो उनके पक्ष में। लेकिन क्या ये सवाल खड़ा होता है कि देश के खासतौर पे बेरोजगारी जहां बिहार में छियालीस पॉइंट छह फीसदी है, जहां मुख्यमंत्री असमर्थता जताते हैं कि नौकरी नहीं दे सकते, तो क्या बिहार का जनता रोजगार नहीं चाहता? बिहार का जनता सरकारी नौकरी नहीं चाहता? ये सवाल खड़ा करता है। और हम लोग तो धन्यवाद यात्रा में भी जल्दी ही जाएंगे, लेकिन सरकार में अगर जो लोग छल कपट धन बल के कारण जो लोग बैठ रहे हैं, उनसे हम कहना चाहते हैं कि चार दिन की ही चांदनी है, लेकिन अगर उन्नीस लाख रोजगार, समान काम वेतन नियोजित शिक्षकों को, स्वयं सहायता समूह को अगर मानदेय, शिक्षा चिकित्सा अगर नहीं सुधरी जनवरी तक के महीने पर, तो हम महागठबंधन के लोग बड़ा आंदोलन करने का काम करेंगे। दूसरा पहलू, कुछ लोग बड़ा कहेंगे कि हार गए तो लोग रो रहे हैं। नहीं, हम लोग रोने वाले लोग नहीं हैं, हम लोग संघर्ष करने वाले लोग हैं, जनता के बीच रहने वाले लोग हैं, सबको साथ लेकर के चलते हैं। जहां भी रहेंगे जनता की आवाज को बुलंदी से उठाते रहेंगे। लेकिन आप सब लोग देखिएगा कि आखिर कहां जोर तोड़ भाग गुना हुई। तो कुछ सवाल है, हम आपको counting of postal ballot papers की प्रक्रिया बता दें। काउंटिंग पोस्टल बैलेट में एक दिन पहले ही राष्ट्रीय जनता दल के पेज से एक वीडियो जो है एक जारी किया गया था ठीक चुनाव से पहले। उस वीडियो में साफ तौर पे दिखाया था कि रात के अंधेरे में आरा में रात के अंधेरे में एक गाड़ी निकली, उस गाड़ी में पोस्टल बैलेट के बक्से निकले। चुनाव आयोग बताए कि रात में कोई भी ट्रांसपोर्टेशन चुनाव के वोट बक्से कोई इधर से उधर ले जाया जा सकता, नहीं ले जाया जा सकता। और अगर आप इन्हीं के लॉस की बात करें Election Commission का कि क्या प्रोसीजर होना चाहिए, Counting of postal ballots paper fifteen point fifteen point four इनका पॉइंट है, उन्हीं का, Election Commission का। As per the requirement of rule fifty-four A of C E rules nineteen sixty-one, the postal ballot shall be taken up for counting first at the returning officer's table. मतलब पोस्टल बैलेट की गिनती जो है उसकी प्रक्रिया पहले होनी चाहिए, साफ तौर पे इसमें लिखा है। और under the law rule fifty-four A of the conduct of the election rules nineteen sixty-one, the postal ballot papers are to be counted first. It is clarified further that it is not necessary to wait for the counting of postal ballots to be completed before counting of votes recorded in E V M starts. मतलब आपको जरूरी नहीं आप इंतजार कर सके, आपको प्रक्रिया जो है समांतरण शुरू कर देनी चाहिए। वोटों की, पोस्टल बैलेट की वोटों की गिनती पहले ही शुरू कर देनी चाहिए। ये मेरा नहीं है, ये तो चुनाव आयोग का है। After a gap of thirty minutes from the commencement of counting of postal ballot papers, the counting votes of E V M can start. और तीस मिनट के बाद आप E V M की जो प्रक्रिया है वो चालू कर सकते हैं। Counting of postal ballot papers shall be done at returning officer's table. All postal battle, ballot papers received by returning officer should be brought before him, her. Only such postal ballot papers are as are received before the hour fixed for commencement of the counting shall be counted. तो इसमें साफ तौर पे ये जिक्र किया गया है कि प्रक्रिया जो है पोस्टल बैलेट की पहले होनी चाहिए और जरूरी नहीं है कि आप जो है पहले ई वी एम के ही करिए, आप पोस्टल बैलेट पहले काउंट कीजिए, उसके तीस मिनट बाद आप ई वी एम की गिनती चालू कर सकते हैं। एक और है पंद्रह पॉइंट, पेज नंबर दो सौ साठ में जाके देखिएगा। In case the victory margin is less than total numbers of postal ballot received, then there should be a mandatory re-verification of all postal ballots in the presence of observer and the R O. All the postal ballots rejected as invalid as well postal votes counted in favor of each and every candidate shall once again be verified and tallied.
The observer and the R O shall record the finding of re-verification and satisfy themselves before finalizing the result. The entire proceeding should be videographed without compromising the secrecy of ballot, and the video cassettes, C D should be sealed in a separate envelope for future reference. इसमें साफ तौर पे है कि आप चाहे पोस्टल जो इनवैलिड हो या वैलिड हो, आपको ऑब्जर्वर और इन सब के सामने जो है वीडियोग्राफी करा करके इसका सीडी भी जितना वीडियोग्राफ्ट है, कैसेट्स है, इन सब को सील करके रखा जाए। और ये सील का जो ड्यूरेशन होता है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। चुनाव नतीजे के चालीस दिन तक Election Commission को ये अनुमति है कि वो पोस्टल बैलेट्स को जो है सील रख सकते हैं। आप शिकायत जो होगा आपको सेटिस्फाई करना है। You have to satisfy all the candidates whether if they have doubts, because ये Election Commission की ड्यूटी है। अब एक और इंटरेस्टिंग डेटा आप लोगों को हम बताना चाहेंगे। NDA को जो कुल वोट मिला एक करोड़ संतावन लाख सात सौ अट्ठाईस। मैं दोहरा दूं, NDA का जो कुल वोट है एक करोड़ संतावन लाख सात सौ अट्ठाईस, जिसका प्रतिशत निकल के आता है ऑल ओवर चुनाव का सैंतीस पॉइंट तीन, सैंतीस पॉइंट तीन। महागठबंधन को वोट जो मिले एक करोड़ छप्पन लाख अठासी हजार चार सौ अंठावन, एक करोड़ छप्पन लाख अट्ठासी हजार चार सौ अंठावन, जो कुल प्रतिशत महागठबंधन का निकल के आता है वो सैंतीस पॉइंट दो। हमें मिले सैंतीस पॉइंट दो और NDA को मिले सैंतीस पॉइंट तीन, यानी एक पॉइंट का अंतर है, पॉइंट वन, पॉइंट वन का अंतर है, जो कि अगर वोट में अगर कन्वर्ट करें तो ये बारह हजार दो सौ सत्तर वोट का अंतर, यानी NDA और महागठबंधन का कुल वोटों का अंतर बारह हजार दो सौ सत्तर का है। अब बारह हजार में वो उनको पंद्रह सीट लीडिंग पे है, आगे है। ये आश्चर्य की बात है कि बारह हजार में वो पंद्रह सीटें जीत गए।
और याद कीजिएगा, अद्भुत आंकड़ा हम आपको और भी देंगे कि पोस्टल बैलेट्स वोट कौन देता है? जो सर्विस में है, ज्यादातर शिक्षक लोग हैं जो कि एजुकेटेड है, वो लोग हैं जो जागरूक लोग हैं, जो जानते हैं कि वो पोस्टल से भी मतदान कर सकते हैं। और कई लोग ऐसे होंगे जो कई बार पोस्टल से मतदान किया गया होगा, इन्वेलप में करते हैं, बैलेट पे करते हैं। यानी जो जागरूक व्यक्ति है वही ये काम कर सकता है। आप एक पोस्टल को आप रिजेक्ट कर देते हैं, एक रिजेक्ट समझ में आता है, दस रिजेक्ट समझ में आता है, पचास रिजेक्ट समझ में आता है, आप नौ नौ सौ पोस्टल वोट रद्द कर रहे हैं, सात सात सौ पोस्टल वोट रद्द कर रहे हैं, पांच पांच सौ पोस्टल वोट रद्द कर रहे हैं। और रद्द हो रही है तो ये चुनाव के उम्मीदवार का जिम्मेवारी तो नहीं है। रद्द किस वजह से किया गया और इतनी बड़ी संख्या में रद्द क्यों हुआ? जब हमारे कैंडिडेट्स ने जब मांगा रिटर्न में आर ओ से कि लिखित में दीजिए कि आपने रद्द क्यों किया, आर ओ की जिम्मेदारी है कि वो कैंडिडेट्स को सेटिस्फाई करे जो कि हमने आपको गाइडलाइन में बताया। और किससे पूछ करके Election Commission ने गिनती जो है लास्ट में पोस्टल का किया और रद्द करने का काम किया। पहले क्यों नहीं काउंटिंग कराई गई, किसके दबाव में? अगर जहां भी पोस्टल अगर बाद में काउंट हुए हैं तो हमारी मांग है, क्योंकि चालीस दिन तक सील्ड रहता है, रिकॉर्डेड होने चाहिए, वीडियोग्राफी लाइए, वैलिड इनवैलिड बैलेट पेपर्स को सामने रखिए और रिकाउंटिंग कराया जाए। ये हमारे महागठबंधन लोगों की मांग है, उस पर रिकाउंटिंग कराया जाए। हमारी जो हार हुई सत्रह वोट से, बारह वोट से, पचास वोट से, सत्तर वोट से, सौ वोट से, डेढ़ सौ वोट से, लगभग बीस सीटों को हराया गया। ये कौन जवाब देगा? ये लोग बोलते रहे रोए रोए, लेकिन मेरा सवाल जायज है। चुनौती देता हूं बिहार के मुख्यमंत्री को, जो चोर दरवाजे से सत्ता हटियाना चाहते हैं, सत्ताधारियों को, कि पोस्टिंग पोल, एक सवाल का जवाब दे कि पोस्टिंग जो हुआ है बैलेट का पोल जो हुआ है वो पहले होना चाहिए या बाद में होना चाहिए, वही लोग बताएं। मेरा सवाल, अब बाद में हुआ तो किसकी गलती है?
बस इतना सा मामूली सा सिंपल आंसर हम जानना चाहते हैं कि आप जो गाइडलाइंस है चुनाव आयोग का, साफ तौर पे इस पे लिखा हुआ है, इस पे साफ तौर पे लिखा है fifteen point fifteen point four counting of postal ballot papers पे, इस पे साफ तौर पे लिखा है। बताएं अगर काउंटिंग कराने में क्यों नहीं करा रहे भाई? हम लोगों के कैंडिडेट डिमांड करते रह गए, लेकिन हमारी बात को सुना नहीं गया, हमारे उम्मीदवारों को सुना नहीं गया। लास्ट में कई जगह तो ऐसा हुआ, राघोपुर का ही हम बता दें, राघोपुर का हम अपना बता दें, तीन बजे तक प्रक्रिया पूरी कर ली गई, रात के ग्यारह बजे सर्टिफिकेट मिल रहा है, ग्यारह बजे। मेरा तो सैंतीस हजार का डिफरेंस था, लेकिन जहां कम मार्जिन, जहां हम जीत रहे थे, वहां पोस्टल बैलेट नौ नौ सौ संख्या में। तो आप कराते क्यों भैया? जब रद्द ही करना है तो पोस्टल पे काउंट ही मत कर, वोट ही मत कराइए। अगर पोस्टल का अगर कोई वैल्यू नहीं है, रद्द ही करना है, तो आप वोट क्यों कराते हैं? काउंटिंग प्रक्रिया में क्यों जोड़ते हैं? या तो रिकाउंटिंग कराइए, आपके पास तो पूरा दस्तावेज, सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, पता चल जाएगा कौन किसके दबाव में काम कर रहा है, किसके इशारे पे काम कर रहा है। तो ये कई जगह तो सर्टिफिकेट दे करके छीनने का प्रयास किया गया। अब आप बताइए हम सबूत कहां से लाए? ना मोबाइल ले जाने दिया जाता है, मोबाइल ले जाने दिया जाता तो सब पता चल जाता, ना किसी को प्रवेश किया करने दिया जाता है, हमको तो छोड़ दिए, मीडिया के लोगों को भी प्रवेश नहीं करने दिया जाता है। और लोग कह रहे हैं कि सबूत लाओ, कहां से लाए सबूत? सबूत तो वहीं से आएगा ना जब आप इसकी रिकॉर्डिंग निकालिएगा, सी सी टी वी की, वीडियोग्राफी की, बैलेट इनवैलिड जो किया वो निकाल के दिखाओ ना जनता को। क्या जिनका रद्द किया गया वोट, क्या तो आप वोटर मानते ही नहीं है? अगर रद्द हुआ तो क्या प्रक्रिया है कि वो फिर से पुनर्मतदान करे? चुनाव आयोग के लिए तो एक एक वोट का महत्व है ना। लोकतंत्र में आप नौ नौ सौ वोट पोस्टल बैलेट का रद्द कर दीजिएगा एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, और वो भी एजुकेटेड जागरूक वोटर्स का जो सर्विस में है, उनके वोट के मान नहीं होगा तो भाई सवाल तो बनता है।
क्योंकि ये लोकतंत्र बचाने की लड़ाई है और लोकतंत्र कैसे बचे? और एक वोट से हार भी होती है, जीत भी होती है। लेकिन आप देख रहे होंगे ना, चेहरे का चमक कहां चला गया, तीसरे नंबर पर अब तक सामने नहीं आए, फिर क्वारंटाइन हो गए, फिर क्वारंटाइन हो गए। अरे भैया, अंतरात्मा जगाइए, नैतिकता, सिद्धांत, नीति, विचार सब धूमिल आपने कर लिया। अब आपने तो खुद कहा संन्यास लेने की बात, संन्यास लेने का काम कर रहे हैं तो कम से कम आखिरी के क्षण दिनों में काली अपने मुंह पर मत पुतवा करके जाइए। काली अपने मुंह पर या जनता का हाय लेकर के अपने राजनीतिक सफर का अंत मत कीजिए नीतीश जी, अंतरात्मा जगाइए। इसलिए हम सब लोगों को लगा कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, और मैं पुनः बिहार को धन्यवाद दूंगा, धन्यवाद यात्रा करूंगा। भले ही छल कपट से कुर्सी पे ना बैठ पाए, लेकिन जो लोगों ने अपने दिलों में बैठाया है, इसके लिए हम जरूर जनता को धन्यवाद देंगे। और हमारा मानना है महागठबंधन की जीत हुई है, डबल इंजन की हार हुई है, जनता हमारे साथ है। और कुछ प्रकोष्ठ के लोग जो नतीजा, फैसला नहीं, जिन्होंने नतीजा सुनाया है, वो भी तो किसी के दबाव में काम कर, तो इसलिए ज्यादा कुछ ना कह के अगर आप लोगों का कोई सवाल हो तो उसका जवाब देना चाहें।
आ, नहीं नहीं, एक एक मिनट, एक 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 मिनट, सवाल बहुत संगठित तरीके से पूछेगा, एक पर एक।
क्या क्या महा क्या महागठबंधन बिहार में फिर से सरकार बनाने का कोई प्रयास करेगी?
हाँ, अब आप पूछिए।
एक सवाल, क्या महागठबंधन बिहार में फिर से सरकार बनाने की कोई कोशिश करेगी? कहीं से उम्मीद ओवैसी हैं या फिर और कोई आंकड़ों के द्वारा सरकार बनाने की कोई कोशिश होगी?
देखिए, हमने साफ तौर पे बोला ये मैंडेट जो है बदलाव का मैंडेट है। ये जनादेश जनता ने बदलाव के लिए दिया, तो जो लोग बदलाव के साथ हैं, इस चीजों को समझेंगे तो जरूर वो अपना फैसला लेंगे।
क्या RJD इस कोशिश में है कि जो छोटे दल हैं उनको साथ में लिया जाए? अभी आपको कोई कोशिश
हमने तो साफ तौर पे बोला कि ये जनादेश जो है बदलाव का है, ये उनके ऊपर है कि वो जनता के साथ इस फैसले के साथ रहते हैं नहीं रहते।
हाँ, इधर इधर से एक सवाल।
तेजस्वी जी, Congress को सत्तर सीटें RJD ने दी, महागठबंधन में सत्तर सीटें मिली, उन्नीस सीटें वो केवल जीते। उनके ही नेता कह रहे हैं कि हमारी वजह से तेजस्वी की सरकार नहीं बन पाई। आपका क्या रिएक्शन है इस पर? क्या आपको मलाल है कि आपने Congress को सत्तर सीटें दे दी?
पहली बात, महागठबंधन हम लोग मजबूती के साथ चुनाव लड़े, हम लोग एक दूसरे के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं।
कौन क्या कहता है ये विश्लेषण का समय नहीं है। अभी जो बात है, ये समय है कि हमको जो हराने का प्रयास किया जा रहा है, जो हमने सिंपल सा सवाल पूछा है कि जो रद्द हुए हैं क्यों हुए हैं, प्रक्रिया उसकी शुरुआत की थी, अंत में आपने ये क्यों किया, आपने रिटर्न में लिख करके क्यों नहीं दिया। मेरा अभी भी मानना है कि लगभग ऐसे बीस सीटें जो हैं हम लोगों को हराया गया है।
तेजस्वी जी,
तेजस्वी जी, आपको लग
एक एक मिनट
तेजस्वी जी, एक
रहा है कि
एक मिनट एक मिनट
सवाल है, एक वन मिनट।
ओवैसी की पार्टी ए I am I am ने आपको बड़ा नुकसान पहुंचाया है?
एक एक मिनट सुनिए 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 एक मिनट, उनका वहां सवाल है, एक साथ पूछिए ना, मैं आ जाऊंगा।
हाँ तेजस्वी जी, एक सवाल, एक सवाल ये है कि एक सौ उन्नीस के आंकड़ों तक आपने छुआ, फिर एक सौ आठ हो जाता है, फिर एक सौ दस पे उसको कर दिया जाता है।
हम
चुनाव आयोग पांच घंटे इतने में उलझा के रखता है, इसको लेकर क्या कहना है? और कहीं ना कहीं ओवैसी ने आपको जो है एक तरह से देखा जाए तो नुकसान पहुंचाया।
नहीं, देखिए, किसी के पास एक तो अपने ही गाइडलाइंस का, जब हमने आरा का एक एग्जांपल दिया कि रात में आप बक्सा लेके जा रहे हो आ रहे हो, वो क्या उचित है? क्या वो गाइडलाइंस को वो चीजें फॉलो करती है? वो तो एविडेंस हुआ ना, वो तो एविडेंस है। वीडियो में आपका I D card भी दिख जाएगा, बैलेट पे बक्से जो रखे हुए हैं स्टील के, उसमें नंबर भी लिख जा दिया जाएगा, गाड़ी का नंबर भी मिल जाएगा। तो उसमें हम तो स्पष्ट रूप से मान रहे हैं कि हमको तो कम से कम एक सौ तीस सीटें महागठबंधन को मिली है, एक सौ तीस सीटें मिनिमम महागठबंधन को मिली है।
हाँ इधर इधर इधर, नहीं नहीं नहीं, एक मिनट,
आपने आपने सवाल उठाया है गाइडलाइंस का, आपने सवाल उठाया है रद्द हुआ है पोस्टल बैलेट का। गठबंधन आज के तारीख में जब सरकार नहीं बनी है बिहार में, अभी तक फॉर्मल नहीं हुआ है, गठबंधन इन Election Commission को डॉक में लेने के लिए, माने you are putting the Election Commission on the dock.
I have been asking simple question to release, to satisfy the candidates whatever their queries has. That's it. If they will not satisfy the candidates, then we might go to the court.
हाँ एक मिनट एक एक minute एक मिनट।
और सर, आपको लगता है कि ओवैसी की पार्टी ए I am I am ने आपको बड़ा नुकसान पहुंचाया है, खासकर अगर सीमांचल की बात करें? और क्या महिला मतदाताओं का रुझान इस बार भी आपके पक्ष में नहीं आया है क्या?
ये बहुत ही अच्छा सवाल। हम तो कह रहे हैं हम एक सौ तीस सीट जीते हुए हैं, हम तो बहुमत में आ गए, हम तो बोल रहे हैं, कहां नुकसान पहुंचाया। दूसरी बात, साइलेंट वोटर्स, ये साइलेंट वोटर्स है कि इनविजिबल वोटर्स है? और साइलेंट वोटर क्या बोल रहा है? आप लोगों को कौन बोल दिया कि साइलेंट वोटर ने NDA को वोट दिया? हम तो जानना चाहते हैं। तब तो साइलेंट वोटर रहा ही नहीं ना। जब प्रधानमंत्री जी साइलेंट वोटर का जिक्र कर रहे हैं, उनके पर तो लोग बड़ा वोकल होते थे, अब साइलेंट हो गए। और साइलेंट हो गए तो प्रधानमंत्री जी को कान में जाके बोल दिया गया। जब बोल ही दिया तो साइलेंट कहां रह गए? ये साइलेंट वोटर थे ही नहीं, ये साइलेंट वही है जो इनविजिबल वोटर है, जो कि बीजेपी के प्रकोष्ठ है।
हाँ
आज
तेजस्वी जी तेजस्वी
हाँ,
राज्यपाल को एक
जी
एक एक मिनट, एक वन बाय वन मैं जा रहा हूँ।
मिनट।
हाँ
तेजस्वी जी, Nitish Kumar कहते हैं कि महिलाएं आज भी उनके साथ हैं, महिलाओं का साथ रहा इसलिए उन्होंने सत्ता वापसी फिर से कर ली। दूसरी बात, आप कह रहे हैं कि हमारे साथ अन्याय हुआ है, तो क्या न्याय पाने के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जाएंगे आप लोग?
देखिए कौन किसके साथ है, कहां किसके साथ है, हा? लेकिन हमारे आंकड़े के हिसाब से जो कैंडिडेट वहां रहे, हम तो एक सौ तीस पे हैं। हम तो ये कह रहे बिहार की जनता हमारे साथ है, आप क्यों जोड़ गुना भाग करा करके आप सरकार हथियाना चाहते हो? पहली बात, महिलाओं की जहां तक बात आएगी तो जब सरकारी नौकरी मिलता है तो उसमें महिलाएं नहीं है, है? आप देखिएगा महंगाई इतनी बढ़ गई तो क्या महिलाओं के किचन को इफेक्ट नहीं किया? सिलेंडर का दाम क्या है? घर का बिजली बिहार में सबसे महंगा है, क्या वो महिलाओं को असर नहीं करता है? ये महिला को अगर पहले नुकसान होता था अगर शराब का, घर का पैसे का, तो दो सौ रुपए का। आज Nitish Kumar जी की वजह से जो ब्लैक मार्केट बन गया है, वही दो सौ रुपए से ज्यादा पांच सौ रुपए का घाटा हो रहा है महिलाओं को। तो कहां से उनके साथ महिलाएं भाई? ये सब केवल एक स्क्रिप्टेड प्रोपेगेंडा चलाया गया है, और जो कि इस इलेक्शन में ये जितने स्क्रिप्टेड प्रोपेगेंडा चलाने की कोशिश की गई, अरे आपने तो देखा इस चुनाव में इतने शक्तिशाली पीएम हो, मुख्यमंत्री हो, अब शब्द भी मेरे को कहा, मेरे परिवार को कहा, फिर भी हम आशीर्वचन के तौर पे हमने चुनाव लड़ा। तो कहां से आपका, देखिए सिंपल, मैं तो सत्ता में बैठे लोगों से भी पूछना चाहता हूं कि आप बताइए प्रोसीजर क्या है पोस्टल का।
गिनती की क्या प्रक्रिया है, क्या वो फॉलो हुई है, नहीं हुई है? अगर हुई नहीं हुई जो भी छोड़िए अलग बात, या हमारे जो उम्मीदवार रहे अगर वो कोई क्वेरी Election Commission को उस समय पूछ रहे थे तो उस समय इनकार क्यों किया गया, लिखित तौर पे क्यों नहीं दिया गया? और अब हम सभी उम्मीदवार जो है लिख करके Election Commission को भेज रहे हैं, और हमको तो सी डी भी चाहिए, वीडियोग्राफी भी देखना है।
इससे पहले कि मैं आ, इससे पहले कि मैं अगला सवाल तेजस्वी जी के लिए लूं, मैं एक चीज और उसमें जोड़ देना चाहता हूं। इस बार सबसे बड़ा पोस्टल बैलेट का आधार था नियोजित शिक्षकों की। बिहार सरकार और उसके मुखिया को मालूम था कि ये पूरी की पूरी नियोजित शिक्षकों का समुदाय शिफ्ट कर गया है, इसलिए इनवैलिड करने की कोशिश हुई और वो सब चीजें हम एविडेंस के तौर पर मांगेंगे और इनके जीते हुए लोग हारेंगे।
और एक बात, इनवैलिड करने का कारण जो हमको संदेह है ये है कि पोस्टल की जितनी भी काउंटिंग हुई है, एज एन एग्जाम्पल राघोपुर अगर लेते हैं, मेरे क्षेत्र का लीजिएगा, जहां हम सैंतीस हजार से चुनाव जीते हैं, जहां हम अच्छे से चुनाव जीते हैं, वहां भी पोस्टल में हम जीते हुए हैं लगभग तीन गुना ज्यादा से। एक एग्जाम्पल अगर रूनी सैदपुर का लीजिएगा, सीतामढ़ी का, तो वहां लगभग जो है पंद्रह से बीस हजार वोटों से हारे हैं, पच्चीस हजार से हारे हैं, लेकिन वो हारे हुए पंद्रह से बीस हजार क्षेत्रों में भी पोस्टल में एक तरफा हम लोग लीडिंग किए हुए। यानी पोस्टल में जो मनोज झा जी ने कहा कि ज्यादातर पढ़े लिखे लोग शिक्षकों का, नियोजित शिक्षकों का रहा है, जिन मुद्दों के साथ हम समान काम समान वेतन दिलाने की जो बात कही थी, हमारे पक्ष में वो वोट मिले जिसको रद्द किया गया। और ध्यान से, आरा वाला भी पोस्टल बैलेट का ही बक्सा था रात का, तो एक जगह का पकड़ाया, लेकिन रात के अंधेरे में क्या क्या खेल हुआ, ये तो आंकड़ा जो है हम लोग डिमांड कर रहे हैं आयोग से।
एक आखिरी एक आखिरी सवाल, एक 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 मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट अरे नहीं नहीं ऐसे नहीं, वो हाथ पहले से उठाया हुआ, वो हाथ पहले से उठाया।
निर्वाचन विभाग के एक मिनट, निर्वाचन विभाग के निर्वाचन विभाग के अधिकारी आज राजभवन गए थे, पूरे लिस्ट को ले, एक मिनट, पूरे लिस्ट को लेकर, एक मिनट एक मिनट बस लास्ट है। रा, रा, राजभवन गए थे लेकर के लिस्ट पूरा, और उनसे जब सवाल किया गया कि विपक्ष जो आरोप लगा रहा है उस पर क्या कहना है उनका, तो उन्होंने कहा कि हमने विपक्ष को कहा है, सेटिस्फाइड किया है और सबूत मांगने के लिए कहा,
अच्छा, अरे भैया भाई सुनिए, समझ गए आप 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 एक मिनट एक मिनट, गवर्नर चुनाव लड़ रहे थे क्या?
सबूत मांग रहे हैं। नहीं नहीं नहीं।
नहीं नहीं एक मिनट बात सुनिए, गवर्नर चुनाव लड़ रहे थे क्या?
चुनाव कौन लड़ रहा था? कैंडिडेट। इस गाइडलाइन में क्या लिखा है Election Commission का? किसको सेटिस्फाई करता है, गवर्नर को कि कैंडिडेट को? क्या वो सीडी दिखाए हैं क्या? दे मीडिया को दे दे, अरे मीडिया को दे दे, सब देखे ना।
Thank you.
Thank you.